जय श्री कृष्णा। आज हम बनाने वाले हैं दिल्ली की मशहूर मलाई सोया चाप। वाइट ग्रेवी में इसे पकाने वाली हूँ तो खाने में इतना लजीज लगता है ना, पूछिए मत। तो फिर बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले हम मिक्सी जार लेंगे, इसमें हमें चार मिर्च और तीन लहसुन की कलियाँ, आधा इंच अदरक डालेंगे। थोड़ी सी यहाँ पर मैं ताज़ी धनिया ऐड कर रही हूँ, दो बड़े चम्मच और पाँच छः काजू को मैंने पानी में भिगो के रख दिया था, तो ये अच्छे से फूल चुके हैं। तो इसमें ये भिगोए हुए काजू और मगज ऐड करेंगे। अब इसके हमें ना महीन पेस्ट बना लेनी है। तो देखिए इस तरह से हमने इसकी पेस्ट बना ली है। अब हम प्याज की पेस्ट बनाएंगे, तो जिसके लिए यहाँ पर मैंने दो प्याज को सुनहरा होने तक शैलो फ्राई कर लिया था। तो इसे हम मिक्सी जार में निकाल लेंगे और इसे भी अच्छी तरह से बारीक पीस कर तैयार कर लेंगे। प्याज की पेस्ट तैयार है। अब यहाँ पर हमें ना आधा किलो सोया चाप लेना है। आपको ये दुकान में मिल जाएंगे या फिर आप इसे ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। सोया चाप की जो स्टिक रहती है उसे मैंने निकाल लिया है, तो इसे अब हम कट करते हैं। एक सोया चाप को आप तीन या चार हिस्सों में कट कर सकते हैं। तो इसी तरह से सारे सोया चाप्स को हम कट कर लेते हैं। कट करने के बाद इसे हमें मैरिनेट करना है, तो जिसके लिए हमें बड़ा सा बर्तन लेना है, इसमें हम निकाल लेंगे इसे। शुरुआत में ना हमने जो हरी वाली पेस्ट बनाई थी वो इसमें ऐड करेंगे। इसमें जाएगा एक कप फेंटा हुआ दही। दही से खट्टापन आता है। एक छोटा चम्मच इसमें हमें ना कुटी हुई काली मिर्च ऐड करनी है। एक छोटा चम्मच इसमें ज़ीरा पाउडर ऐड करते हैं। एक छोटा चम्मच इसमें गरम मसाला पाउडर जाएगा। चटपटा टेस्ट के लिए इसमें हमें आधा चम्मच इतना चाट मसाला पाउडर ऐड करना है। स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड करते हैं। एक चम्मच इसमें सरसों का तेल डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो इसे हम हल्के हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। क्योंकि हम मलाई सोया चाप बना रहे हैं तो जिसकी ग्रेवी रहती है वो वाइट रहेगी, तो इसमें आपको हल्दी पाउडर या फिर लाल मिर्च पाउडर ऐड नहीं करनी है। तो बस हमने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है। अब इसे ना हम स्मोक देंगे, तो इसके लिए हमें बीच में एक छोटी सी कटोरी रख देनी है। अब इसके अंदर हम गरम किया हुआ चारकोल रखेंगे। ऊपर से घी या फिर आप बटर या तेल भी ऐड कर सकते हैं। ऊपर से थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल रही हूँ ताकि कसूरी मेथी का स्मोक अच्छी तरह से इसमें आ जाएगा। तो तुरंत ही हमें इसके ऊपर ढक्कन लगा लेना है। हमें इसे तकरीबन 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देना है। यहाँ पर मैंने 20 मिनटों के लिए इसे फ्रिज में रख दिया था। अब इसके अंदर जो चारकोल रखा था उसे हम निकाल लेते हैं। तो गाइस इसे हमें ना शैलो फ्राई करना है, तो हमें पैन लेना है, इसमें हम पाव कप इतना तेल है वो ऐड करेंगे। तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे। अब एक एक करके जो मैरिनेट किए हुए हमारे सोया चाप है उसे हम रख देते हैं। तो इसे हम मध्यम आंच पर रखकर इसे अच्छे से शैलो फ्राई करेंगे।
फिर इसे अलट पलट करते हुए हमें सारे तरफ से इसके ऊपर अच्छे से गोल्डन मार्क्स नहीं आते हैं तब तक इसे हमें शैलो फ्राई करना है। तो गाइस जब तक कि जो मसाला है ना वो अच्छे से भून कर सोया चाप एकदम से क्रिस्पी नहीं होते हैं तब तक हमें इसे पका लेना है। जब ये क्रिस्पी होते हैं ना तब खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। वैसे आप इसे ऐसे भी बनाकर खा सकते हैं स्टार्टर के तौर पर, बहुत ज़्यादा यमी लगते हैं। देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो चुके हैं हमारे सोया चाप। तो हल्का करारापन आपको दिख रहा है। तो ये तैयार है। तो चूल्हे को हम कर लेते हैं बंद और ग्रेवी की तैयारी कर लेंगे। सो पैन में हमें ना दो बड़े चम्मच सरसों का तेल है वो ऐड करना है। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे पहले। इसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट है वो ऐड कर रही हूँ। इसमें हमें प्याज की जो पेस्ट है वो डालनी है। इसे हम अच्छी तरह से चलाते हुए भुनेंगे। हल्का सा हरा कलर आने के लिए इसमें हम धनिया की पेस्ट है वो ऐड करेंगे। सिंपल सी धनिया की पेस्ट है तो इसमें तीन चम्मच इतनी ऐड करेंगे। इस पेस्ट में चाहे तो आप ना चार पांच पुदीने के पत्ते भी डाल सकते हैं। बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और दो तीन मिनट के लिए और भुनेंगे। मैरिनेशन बचा हुआ है तो सारा मैरिनेशन है वो इसमें ऐड करेंगे और चम्मच से चलाते हुए कुछ हम सात से आठ मिनट के लिए इसे पकाएंगे। ज़रूरत के अनुसार इसमें थोड़ा सा पानी जाएगा और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। इसमें आप स्वादानुसार नमक ऐड करें। तो पहले ना ग्रेवी को टेस्ट करके देखिए क्योंकि मैरिनेशन में हमने नमक ऐड किया हुआ था। अब इसमें हम सोया चाप है वो ऐड करते हैं और हल्के हाथों से इसे हमें मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से। और अब इसके ऊपर ना हम ढक्कन लगाएंगे और तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से पकने देते हैं। थोड़ी देर के बाद चेक करेंगे। देखिए इसके ऊपर जो तरी है वो अच्छी तरह से फ्लोट कर रही है। इसका मतलब हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छी तरह से पक चुकी है। अब इसमें हमें ना आखिर में दो चम्मच इतनी मलाई ऐड करनी है। मलाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस रेसिपी का नाम ही है मलाई सोया चाप। साथ ही पाव चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी पाउडर डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमारी दिल्ली की फेमस डिश मलाई सोया चाप तो तैयार है। थोड़ी सी हरी मिर्च के कुछ कतरन डालेंगे और चूल्हे को करेंगे बंद। तो गाइज आप रोज़ की वही बोरिंग सी सब्जी खा के बोर हो चुके हैं ना, तो इस डिश को आप ज़रूर बना कर देखिएगा। पराठों के साथ तो एक गजब का टेस्ट आता है। सो दोस्तों आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। फिर मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप घर का खाइएगा और अपना ख्याल रखिए।